हेलो एवरीवन, गुड morning. तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे और अच्छा भी होना चाहिए। सो, आज है संडे का दिन है और सुबह के बज रहे हैं आठ। तो मैं आ गई हूँ किचन में चाय बनाने के लिए। और आज हमने देखा सुबह सुबह तो जब हम लोग उठे तो देखे काफ़ी अच्छी धूप निकली हुई है आज। अच्छा वेदर दिख रहा है और टेम्परेचर भी ठीक ठाक दिख रहा है। तो हमने पहले यही सोचा कि आज आरू को हम लोग पार्क में लेके जाएंगे, क्योंकि आजकल मतलब ठंडी की वजह से ना पार्क में तो बिल्कुल ही जाना बंद कर ही दिया है हम लोगों ने, क्योंकि ठंडी है तो ठंडी में पार्क में कहाँ जाएंगे, बार बार तबीयत ख़राब हो जाती है। तो आज जैसे ही हम लोग सो के उठे ना, देखे इतनी अच्छी वाली धूप निकली हुई है और टेम्परेचर भी ठीक है। हमने देखा टेम्परेचर भी ठीक ही ठाक था। तो हमने सोचा कि हमने तुरंत ही डिसाइड कर लिया कि आज आरू को पार्क में लेके जाएंगे हम लोग। बहुत दिन हो गया उसको पार्क में घुमाए। सो हाँ, तो हमने वही प्लान किया। और अब यहाँ पे मैं दूध रख दी हूँ चाय बनाने के लिए। तो जब तक दूध बॉयल होगा उसके बाद तब तक मैं रख लेती हूँ बर्तन, जो मैंने रात में बर्तन साफ़ करके रखे हुए थे उसको उनके जगह पे रख देती हूँ। और और एक साइड में मैंने आरू के लिए रखा हुआ है दूध बॉयल होने के लिए। आरू ने बोला कि उसको मिल्क कॉर्नफ्लेक्स खाना है, तो मैं जो है ना मिल्क को थोड़ा सा बॉयल करके फिर ठंडा करती हूँ, फिर आरू को उसमें कॉर्नफ्लेक्स डाल के देती हूँ, ठंडे दूध में नहीं देती हूँ। सो हाँ, तो मैं बर्तन वही सब रख रही थी। और यहाँ पे अब मेरा जो मैंने दूध रखा हुआ था चाय बनाने के लिए वो बॉयल हो चुका है। और अब मैं उसमें डालूंगी चाय पत्ती। और आरू के मिल्क में मैंने थोड़ा सा वो डाला है, शुगर डाला, क्योंकि वो होल मिल्क है ना, तो उसको मतलब जब वो ऐसे में हम लोग देते हैं ना तो फिर उसको थोड़ा सा गैस की प्रॉब्लम होने लगती है, तो इसलिए मैं उसको हल्का सा उसमें शुगर डाल देती हूँ और उसके बाद देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने चाय पत्ती डाल दी है दूध में और अब मैं डालने जा रही हूँ अदरक। सो, आज मैं ब्रेकफास्ट में कुछ नहीं बनाऊंगी क्योंकि आज हम लोग काफ़ी लेट सो के उठे हैं ना, तो इसलिए और हमें कुछ खाने का मन भी नहीं है, मतलब भूख भी ऐसा कुछ नहीं है, अब सिर्फ चाय पीने का मन हो रहा है। तो इसलिए मैंने सोचा कि मतलब मैंने इसके डैडी को पूछा तो उन्होंने बोला कि उनको सिर्फ चाय चाहिए, तो और मुझे भी कुछ नहीं खाना था। और आरू को मैंने पूछा तो उसने बोला उसको मिल्क कॉर्नफ्लेक्स चाहिए, तो मैंने बोला चलो ठीक है फिर आज कुछ बनाती नहीं हूँ और वैसे भी लेट हो चुका है, तो सीधे हम लोग लंच ही करेंगे। पहले तो वही मैं चाय बना रही हूँ और चाय के साथ में हम लेंगे रस्क वगैरह है वही ले लेंगे और उसके बाद फिर हम लोग चाय बनाएंगे। और आरू यहाँ पे आ गई हैं थोड़ी मस्ती करने के लिए, मतलब बीच बीच में वो आके खेलती रहती है और फिर कहाँ खेले बेचारी अकेले, यहाँ पे बच्चे तो है नहीं, अकेले वो किसके साथ जाए, तो बीच बीच में मैं उसके साथ खेलती भी रहती हूँ और अपना काम भी करती रहती हूँ। और सो यहाँ पे आरू खेल रही हैं मेरे साथ, फाइटिंग कर रही हैं।
और उनको जो है ना ताइकन ताइकांडो का बड़ा शौक़ है आरू को, बहुत ही वो ये टाइप का करती रहती है। तो बट हम लोग यहाँ पे देख रहे थे कि कहीं अगर सिखाते हो टाइकांडो टाइकांडो तो उसको उसकी क्लास ले लिया जाए, बट मतलब उसका एडमिशन करवा दिया जाए। बट यहाँ पे इतना कॉस्टली है ना कि मतलब सोच ही नहीं सकते, क्योंकि आ, मतलब एक लोग की जॉब करने पे ना बचत नहीं हो पाती है बहुत ही, और इतनी महँगाई है, खर्चा इतना ज़्यादा हो जाता है कि बिल्कुल बचता ही नहीं है कुछ। तो इसलिए मतलब हमने जब अपना हिसाब किया तो नहीं हो पा रहा था, तो हमने सोचा कि चलो जाने दो, इस टाइम जाने देते हैं, फिर नेक्स्ट ईयर देखते हैं अगर, क्योंकि आरू को बहुत ज़्यादा उसका शौक़ है ताइकांडो का, तो हमने सोचा कि जाने दो इस बार नहीं, अब नेक्स्ट ईयर देखेंगे तो उसका कहीं एडमिशन करवा देंगे, क्योंकि वो लोग फ़ीस बहुत ज़्यादा ले रहे थे। हमने मतलब हम लोग गए पूछने के लिए तो उन्होंने फ़ीस बहुत ज़्यादा बताई, तो हमने कहा जाने दो, छोड़ो, नहीं करते हैं। और यहाँ पे जो है ना हमारी चाय बन गई है, और फिर चाय बन गई है और चाय के साथ में मैंने यहाँ पे वो क्रैकर लिए हुए हैं और साथ में रस्क रखी हूँ। तो यही आज हमारा ब्रेकफास्ट रहेगा। और हम यहाँ पे ब्रेकफास्ट करने बैठ गए हैं। तो आरू अभी वो गई है, वॉशरूम में गई है, और उसको जो है ना हमने मतलब मिल्क कॉर्नफ्लेक्स हम पहले ही खिला दिए, क्योंकि वो बोली कि अपने हाथ से नहीं खाना है उसको, तो हमने उसको खिला दिया। जब तक मेरी चाय बन रही थी तब तक मैंने उसको खिला भी दिया, उसका ब्रेकफास्ट हो गया। और उसके बाद फिर हम यहाँ पे अपना चाय पी रहे हैं। तो अभी आरू वो वॉशरूम में गई है इसलिए यहाँ पे दिख नहीं रही है। तो बस इसके बाद जब हम ब्रेकफास्ट कर लूँगी ना, उसके बाद फिर मैं बनाऊँगी लंच। लंच वंच बनाने के बाद, लंच करने के बाद फिर हम लोग आज जाएंगे पार्क में। तो पार्क का जो क्लिप है ना वो मैं लास्ट में डालूंगी वीडियो के, तो आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। फिर आपको मैं दिखाऊंगी कि मतलब कितनी भीड़ वहाँ पे होती है और आज सनी डे है तो कितने लोग वहाँ पे दिखेंगे। तो हम लोग जो है ब्रेकफास्ट वगैरह कर लिए। ब्रेकफास्ट मीन्स क्या, वही जो चाय पीना था चाय पी लिए। और यहाँ पे अब मैं आ गई हूँ किचन में अपना लंच बनाने के लिए। तो आज मैं लंच में बना रही हूँ बीन्स है जो सेम है, सेम बोलते हैं, तो सेम है और पोटैटो है, उसका आज मैं भुजिया सब्जी बनाऊंगी। मेरे हस्बैंड काफ़ी दिन से बोल रहे थे कि सेम का जो है भुजिया बना दो, आ, मैं ये फर्स्ट टाइम भुजिया इसका बनाने जा रही हूँ, तो उनको पसंद है तो इसलिए मैंने कहा चलो ठीक है आज ट्राई करती हूँ। तो आज मैं वही उनके लिए बना रही हूँ ये सेम का भुजिया। और रात में मैं ना दाल और चावल बनाई थी, तो वो थोड़ा सा बच गया था, तो उसको मैं फ्रिज में रख दी थी। तो वो दाल चावल भी है और ये भुजिया और चपाती बना दूंगी। तो ये हमारा लंच हो जाएगा। और लंच फिर करने के बाद तो हम लोग जाएंगे पार्क में, और मैं पार्क की वीडियो भी डालूंगी, लास्ट में मैंने डाला हुआ है, तो वो आप लोग ज़रूर देखिएगा।
तो यहाँ पे मैं सब्ज़ी बनाने के लिए पहले मैंने इसमें कढ़ाई में डाला ऑयल और उसके बाद फिर मैं एक छोटा सा अनियन कट की थी अनियन और साथ में हरी मिर्च नहीं ली हूँ, मैं चिली पाउडर डालूँगी और थोड़ा सा मैंने जिंजर लिया हुआ था। तो ये पहले मैंने उसको हल्का सा रोस्ट किया, उसके बाद कलर चेंज हो गया, उसके बाद फिर मैं डाली हूँ इसमें जो आलू है ना उसको डाल दी और इसको थोड़ा सा पकाने के बाद फिर मैं डाल दूँगी बीन्स, सेम सेम को डाल दूँगी और जब सारी चीज़ें हल्की सी हो जाएगी, पाँच मिनट उसको पका लूँगी सारी चीज़ों को, उसके बाद फिर मैं थोड़े थोड़े मसाले डाल दूँगी और मसालों में कुछ नहीं डालूँगी, हल्दी डालूँगी और जो सब्ज़ी मसाला होता है वही मैं थोड़ा सा डालूँगी और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालूँगी। बस सिंपल सी सब्ज़ी, बिल्कुल भुजिया सब्ज़ी तो रेडी हो जाएगी। और जब तक यहाँ पे मेरी सब्ज़ी बन रही है तब तक मैं साइड में बना लेती हूँ चपाती का डो डो बना लेती हूँ, फिर उसके बाद चपाती बनाऊँगी। तो यहाँ पे मैं सब्ज़ी को ढक दे रही हूँ, सब्ज़ी धीरे धीरे बनती रहेगी और साइड में मैं डो बना लेती हूँ। और हाँ, मेरी कढ़ाई पे आप लोग ध्यान मत दीजिएगा क्योंकि वो ख़राब हो चुकी है। एक्चुअली हम लोग ना जब इंडिया से आ रहे थे तो मैं ये कढ़ाई इंडिया से ही लेके आई थी और तब हमारे पास एक ही कढ़ाई थी, मतलब ज़्यादा बर्तन नहीं थे हमारे पास, बस दो ही तीन बर्तन थे, एक कुकर और एक कढ़ाई ये मैं इंडिया से लेके आई थी और जिसमें मैं डो बना रही हूँ ये भी मैं इंडिया से लेके आई थी। तो कढ़ाई जो है ना मेरे पास एक ही थी, तो मैं इसी में ना पूरी वगैरह भी छान लेती थी, जिसकी वजह से मेरी कढ़ाई ये नॉन स्टिक था और ये ख़राब हो चुकी है। ख़राब मीन्स थोड़ा सा इसका जो नॉन स्टिकीपन होता है ना ऊपर का, वो छूट गया है। तो आप इसको इग्नोर करिएगा। और मैं कोई दिखावे के लिए ये वीडियो नहीं बनाती हूँ, मतलब जो मेरा हकीकत में जैसे हम लोग रहते हैं, जो खाते हैं पीते हैं, बस वही बनाती हूँ। बाकी और काफ़ी लोग होते हैं ना जो वीडियो में सिर्फ दिखाने के लिए चीज़ें करते हैं, तो मैं वैसा नहीं करती हूँ। मेरा जो रियल है मैं अपनी रियलिटी दिखाती हूँ, तो प्लीज़ इसको इग्नोर करिएगा। और हाँ बस तो अब हम लोग हम लोग मतलब हम लंच वगैरह करने के बाद हम लोग आ गए हैं यहाँ पार्क में और आप देख सकते हैं कितनी भीड़ है, कितने लोग हैं और कितनी अच्छी सन मतलब सनलाइट, कितनी अच्छी धूप निकली हुई है।
तो।
इतना सब एंजॉय कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है। तो आज की वीडियो बस मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। तो प्लीज़ अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। प्लीज़ मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है। तो फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.